Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel. So बच्चे, आज हम करने वाले हैं कक्षा 5 का भाषा और व्याकरण। देखो, साइंस के हम लोगों ने ऑलरेडी पाँच छः चैप्टर अपलोड कर दिए हैं। अब हम थोड़ा हिंदी व्याकरण लेंगे, ठीक है। इसी तरह से हम और सब्जेक्ट्स भी लेंगे, जैसे कि एसएसटी हो गया आपका, इंग्लिश हो गया, ठीक है। तो चलो आज का ये चैप्टर शुरू करते हैं। हम अपने मन के भावों और विचारों को कई प्रकार से प्रकट करते हैं। आपके मन में देखो कोई भी फीलिंग आई, आप उसको दूसरे को बोलकर बताओगे, लिख कर बताओगे, कैसे तो बताओगे ही ना। जब आप बातें करते हो एक दूसरे से तो क्या करते हो आप? अपने मन के विचार, अपनी भावनाओं को एक दूसरे के सामने प्रकट करते हो। तुमने देखा कि हम हाथ, पैर, सिर आदि संकेत करके भी अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं, ठीक है। तो हम देखो बोलते तो हैं ही, हम बोल के जैसे समय मैं अपनी बात आपके पास पहुंचा रही हूँ, कैसे बोलकर, ठीक है। और यहाँ जो किताब में लिखा हुआ है ये विचार आप कैसे पढ़ रहे हो, जो भी लेखक है उसके विचार हम कैसे पढ़ पा रहे हैं, क्योंकि वो विचार लिखे हुए हैं तो उसने हमें लिख कर समझाए। अब ये जो ट्रैफिक पुलिस मैन की फ़ोटो बनी हुई ना, ये अपने विचार जो है वो इशारा करके समझा रहे हैं, ठीक है। तो संकेत देके समझा रहे हैं। तो यहाँ तुमने बोला, जो उन्होंने बोला कि तुमने देखा कि हम अपने हाथ पैर, कई बार जैसे आपको कहीं मम्मी ने पूछा चलोगे तो आपने सर हिला दिया बस, हाँ, सो ऐसे सर हिला के संकेत के द्वारा पे अपनी बात दूसरों तक पहुंचा देते हैं, ठीक है। पशु पक्षी भी तरह तरह की आवाज़ें निकालते हैं, चिड़िया चहचहाती हैं, कुत्ता भौंकता है। यहाँ से देखो क्वेश्चन बन सकता है कि चिड़िया क्या करती है, कुत्ता क्या करता है, ठीक है, कैसे अपनी बात पहुंचाता है। तो चिड़िया क्या करती है, चहचहाती है, कुत्ता भौंकता है, गाय रंभाती है, शेर दहाड़ता है। किंतु इसे भाषा नहीं कहते, क्यों? क्योंकि भाई इसमें कोई नियम नहीं है, कानून कुछ भी नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो इसे हम भाषा नहीं कहते, ये बोली होती है, ठीक है। संकेत द्वारा बात करना भी भाषा नहीं है, संकेत के द्वारा भी, क्योंकि उसके अंदर कोई व्याकरण नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे भी जो है इसको हम जो है भाषा नहीं बोलेंगे। आगे आ जाओ, हम बोलकर या लिखकर दूसरों को अपनी बात बता सकते हैं, सुनकर और पढ़कर हम दूसरों की बात समझ सकते हैं। जब मैं बोल रही हूँ तो आप मेरी बात समझ रहे हो, लेखक ने लिखा है मैं उसकी बात समझ रही हूँ, तो बोलकर और लिखकर दूसरों को अपनी बात बता सकते हैं। सुनकर आप मेरी बात सुन रहे हो इस समय, तो सुनकर, और मैं इस लेखक की बात पढ़ रही हूँ तो पढ़कर एक दूसरे तक हम ये बात समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आती है इसकी जो मेन डेफिनेशन होती है, क्या होती है भाषा, क्या होती है? क्लास थ्री से करते आ रहे हो, बल्कि क्लास टू से करते आ रहे हो, अब तक तो याद हो गई होगी। बोलकर या लिखकर अपने भावों यानी कि अपनी फीलिंग्स को, अपने विचारों यानी अपने आइडियाज़ को, जो भी थॉट्स हैं आपको, उनको आदान प्रदान करने का जो साधन होता है वो होती है भाषा। भाषा से बोल के, सुनकर, लिखकर, इस तरह से हम अपनी बात दूसरों तक पहुँचा देते हैं। भाषा के रूप कौन कौन से होते हैं? देखो भाषा के दो ही रूप होते हैं, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सांकेतिक लिख देते हैं, सांकेतिक नहीं आता, देखो पीछे आपको दिया गया है ये। तो भाषा के मुख्यतः दो ही रूप होते हैं, एक तो होता है मौखिक, दूसरा होता है लिखित, ठीक है। मौखिक कौन सा होता है? जब हम मुख से बोलकर अपनी बात दूसरों को समझाते हैं, जैसे मैंने मुंह से कुछ बोला, इस वक्त आप मेरी बात समझ रहे हो, तो ये है मौखिक रूप, ठीक है।
आपसी बातचीत, ये ये एग्जाम्पल बहुत आ जाती है कि वाद विवाद जो है मौखिक है या लिखित है या सांकेतिक है तो ये ध्यान रखना कि जिसमें बोलने की ज़रूरत है ना, बस वो मौखिक है। भाषण मुँह से बोलकर देगा कोई तो मौखिक हुआ, वाद विवाद भी करेगा तो कोई मुँह से बोलकर ही करेगा ना, ठीक है? तो डिबेट जिसे बोलते हैं वो भी मुँह से बोलकर ही होती है ना तो वो उसे मौखिक रूप कहते हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट, लिखित भाषा क्या होती है? जब हम लिख कर अपने विचार या अपनी भावनाएँ दूसरों तक पहुंचाते हैं तो ये भाषा का लिखित रूप होता है। जैसे पत्र है, आप पत्र किसी को लिखकर भेजोगे तो वो लिखा हुआ पड़ेगा ना, तो लिखित भाषा हुई। समाचार पत्र है, न्यूज़पेपर्स हैं जो सुबह आपके घर आते हैं तो आप देखते हो उसमें सब कुछ लिखा हुआ है। वो जो विचार जिस भी राइटर ने लिखे वो लिखे हुए हैं, वो आप पढ़ के समझ रहे हो, ठीक है। तो ये लिखित भाषा हुई। पुस्तकें हैं, पुस्तक पत्रिकाएँ हैं, पुस्तकें हैं, सब लिखी हुई हैं, तो लिखित भाषा का रूप है ये। इसके साथ ही आ जाओ बोली किसे कहते हैं। जब कोई भी, जब तक कोई भाषा केवल बोलचाल के रूप में रहती है, ठीक है, उसमें कोई व्याकरण वगैरह नहीं होती और किसी विशेष क्षेत्र में बोली जाती है, उसे हम कहते हैं बोली। संसार में अनेक भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे कि अरबी, फारसी, उर्दू, जापानी, चीनी, अंग्रेजी, जर्मनी आदि। तो ये क्या होती है, बहुत सारी बोली होती है। भारत में अनेक भाषाएं और बोली बोली जाती हैं, जैसे पंजाब में पंजाबी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ध्यान से सुनना। पंजाब में पंजाबी, केरल में मलयालम, कर्नाटक में कन्नड़, महाराष्ट्र में मराठी, आंध्र प्रदेश में तेलुगु, असम में असमिया, पश्चिमी बंगाल में बांग्ला, कश्मीर में कश्मीरी, तमिलनाडु में तमिल भाषा बोली जाती है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। प्रश्न बन के आ सकता है किस तरह से, कश्मीर में कौन सी बोली बोली जाती है, तो आप लिख सकते हो कश्मीरी, ठीक है। महाराष्ट्र में कौन सी बोली होती है तो लिख सकते हो मराठी। तो इस तरह से प्रश्न बन सकते हैं। हमारी राष्ट्रभाषा कौन सी है, तो हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है। अब लिपि कैसे कहते हैं, भाषा के लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। देखो जैसे मैंने लिखा क, अब का मैंने ऐसे ही क्यों लिखा, ऐसे क्यों नहीं लिख दिया, क्योंकि ये लिखने का ढंग नहीं है, ये इस तरीके से लिखा जाता है, तो ये ढंग है, ये लिपि है। क पे छोटी की मात्रा बनाई तो ये क्या बन गया, ये की बन गया। अब ये लिखने का ढंग है, तो हमें पता है कि मात्रा भी ये वाली छोटी की होती है, ये बड़ी की मात्रा होती है, इस तरह से म बनता है, क बनता है। तो ये भाषा के लिखने का ढंग है जिसे हम कहते हैं लिपि। बोली जाने वाली ध्वनियों को लिखने के लिए जो चिन्ह निश्चित हुए हैं, समझ रहे हो ना चिन्ह कैसे, जैसे कि प के लिए ये चिन्ह निश्चित हुआ है, च के लिए ये चिन्ह निश्चित हुआ है, छोटी की मात्रा के लिए ये चिन्ह निश्चित हुआ है, इसे कहते हैं हम, ठीक है, लिपि कहते हैं। हर भाषा की अपनी विशेष लिपि होती है। हिंदी भाषा की लिपि का नाम क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, देवनागरी, ठीक है। हिंदी भाषा की लिपि का नाम है देवनागरी। अब आ जाओ यहाँ दिए हुए भाषाओं के नाम और यहाँ लिपियाँ, ये तो क्वेश्चन ही है, समझ लो, बस यही क्वेश्चन बन के आता है इसमें काफ़ी ज़्यादा कि हिंदी की लिपि क्या है, देवनागरी, पंजाबी की गुरुमुखी, संस्कृत की देवनागरी, जर्मन की रोमन, उर्दू की पारसी, अंग्रेज़ी की रोमन, मराठी की देवनागरी, नेपाली की भी देवनागरी होती है। जिन बच्चों के पास इस तरह से बुक नहीं है अगर ये वाली, तो आप नोट डाउन भी कर सकते हो पॉज करके। चलो अब देखते हैं व्याकरण किसे कहते हैं। बोलते या लिखते समय हम वाक्यों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। वाक्य शब्दों से बनते हैं और शब्द वर्णों से बनते हैं, जैसे कि क, सॉरी, क एक वर्ण है, क मा कम, दो वर्णों को मिलाया तो शब्द बन गया। यह कम है मतलब कोई चीज़ कम है तो हम बोल रहे हैं ना यह कम है, ये बन गया वाक्य। तो वाक्य किससे बन रहा है? शब्दों से बन रहा है। शब्द किससे बन रहे हैं? वर्णों से बन रहे हैं। तो बोलते हैं लिखते समय हम वाक्यों का प्रयोग करते हैं। वाक्य शब्दों से बनते हैं, शब्द वर्णों से बनते हैं। किसी वर्ण को कहीं भी रख देने या मिला देने से शब्द नहीं बनता। मैं कलश को शक्ल बोल दूँ तो वो शब्द नहीं है, कि उसका कोई मतलब ही नहीं है। वर्णों के सार्थक योग से, सार्थक मतलब जिसका कोई अर्थ हो, जिसका कोई मीनिंग हो, ठीक है, शब्द बनता है। प्रत्येक शब्द का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है, जैसे कि कलश, अगर शब्द का अर्थ नहीं है, जैसे कि उन्होंने लिखा है शलक, तो ये शब्द भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं है। इसी प्रकार वाक्यों में शब्दों को कहीं भी रख देने से वाक्य नहीं बनता। जैसे पर है बंदर पेड़ बैठा, तो कोई कोई मीनिंगफुल सेंस ही नहीं आ रहा है इसका। अब मीनिंग नहीं आ रहा, अर्थ स्पष्ट नहीं हो रहा, तो फिर ये वाक्य भी नहीं है। यदि हम कहें कि बंदर पेड़ पर बैठा है तो इसका अर्थ प्रकट होता है। शब्दों के सार्थक और क्रमबद्ध समूह को वाक्य कहते हैं। शब्द या वाक्य का रूप, अर्थ या प्रयोग सही है या नहीं, इसका ज्ञान हमें कौन कराता है? इसका ज्ञान हमें कराती है व्याकरण, ठीक है। जैसे क पे ये मात्रा, माँ पे वो मात्रा, संज्ञा सही जगह लगी है, सर्वनाम सही जगह लगा है, तो व्याकरण के द्वारा वाक्य भाषा होती है हमारी शुद्ध। तो प्रत्येक भाषा के लिखने के कुछ नियम होते हैं और नियमों के पालन के कारण ही भाषा क्या होती है, शुद्ध बनती है, सेंटेंस सही बनता है, बोली लिखी जाती है। वो व्याकरण हमें नियमों की जानकारी देता है। अतः हम कह सकते हैं कि व्याकरण क्या है? व्याकरण वह शास्त्र है जो किसी भाषा को शुद्ध रूप से, यानी कि बिल्कुल करेक्ट तरीके से बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाता है। व्याकरण का ज्ञान न होने से भाषा के प्रयोग में अनेक प्रकार की अशुद्धियाँ हो सकती हैं। यानी कि अगर आपको व्याकरण नहीं आती है तो आप क्या करोगे, सेंटेंस में काफ़ी ज़्यादा अशुद्धियाँ यानी कि मिस्टेक्स करोगे। भाषा के शुद्ध प्रयोग के कारण व्याकरण का ज्ञान होना अति आवश्यक है। तो यहाँ फिनिश होता है हमारा ये चैप्टर। वीडियो अच्छी लगे तो please do subscribe this channel. Comment box में बताना मुझे वीडियो कैसा लगा, चैप्टर समझ आया या नहीं आया, ठीक है। मिलेंगे अगली वीडियो में, टिल then bye bye.